प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का चैनल पर हार्दिक स्वागत है। प्यारे विद्यार्थियों, आज आपका कक्षा 8 का इंग्लिश का फर्स्ट सेमेस्टर असेसमेंट हो गया है। 15 क्वेश्चन थे, एक घंटे का था, ये आपने दिया है। मुझे अंग्रेजी के अध्यापक ने ये पेपर दिया है और हल करके दिया है, तो मैं आपके सामने सभी प्रश्नों के उत्तर बताने वाला हूं। तो आप मिलान कर सकते हैं कि आपके प्रश्न कितने सही हुए हैं और कितने गलत हुए हैं। ये आज का पेपर है आपका। तो सबसे पहले पहला प्रश्न, प्रश्न को पढ़ना शुरू करें उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटे का निशान दबाकर ऑल बटन पर क्लिक करते हुए अन्य साथियों को शेयर कर दीजिए ताकि सारे बच्चे हैं वो मिलान कर ले। पहला प्रश्न है, select the correct rhyming word for the underline word. Rhyming word क्या होता है बच्चों? राइमिंग वर्ड होता है जो एक मैच करता है। अंडरलाइन यहाँ पर देखो कैट है, तो कैट से मैच कौन सा कर रहा है? A tape, B mat, gap, bed. तो देखो आप कैट टेप नहीं, कैट मैट ये मेल कर रहा है, बी उत्तर हो गया। पहले का उत्तर क्या हो गया? बी हो गया। बाकी नहीं मिल रहे हैं, देखो कैट टेप नहीं मिल रहा, कैट कैप नहीं मिल रहा और कैट बेड नहीं मिल रहा। दूसरा, select the word with the correct spelling. Correct spelling वाला शब्द लिखना है। तो आप वैसे गौर कीजिए, आप यहाँ वाक्य क्या कहता है, greedy person grabbed another big of chocolate. तो चॉकलेट का तो एक टुकड़ा हो सकता है, और टुकड़े देखो मीनिंग तो बी वाला भी सही है और डी वाला भी सही है, लेकिन यहाँ पर चॉकलेट की शांति नहीं, चॉकलेट कर इस बी फीस माने तो होती है शांति, और इस फीस का अर्थ होता है टुकड़ा, तो चॉकलेट का बड़ा टुकड़ा। तो आपका उत्तर क्या हो गया बच्चों? डी हो गया। दूसरे प्रश्न का उत्तर क्या है? डी है, पीस। प्रश्न नंबर 3 की बात करते हैं बच्चों। प्रश्न नंबर 3 क्या है देखो, I can not be quick, मैं जल्दबाजी नहीं कर सकता, सेड द टोटस, टोटस ने कहा। तो देखो यहाँ पर क्विक को अंडरलाइन कर रखा है, तो नीचे क्या देख रहा है, choose opposite of underline word. Underline जो वर्ड है उसका ऑपोजिट यानी विलोम शब्द होता है। तो क्विक माने क्या होती है? जल्दबाजी होती है, और इसका उल्टा क्या होगा? धीमे। तो देखो ए इंटेलिजेंट ईमानदार नहीं होता, बुद्धिमान नहीं होता, स्टूपिड मूर्ख भी नहीं होता, प्रीटी आकर्षक नहीं है। तो चलो आपका उत्तर क्या है प्यारे बच्चों? तीसरे का उत्तर है डी। प्रश्न नंबर 4 देखिए, choose the correct word to complete the sentence, यानी सेंटेंस को भरिए कि शालिनी लाइक्स, शालिनी पसंद करती है टू प्ले खेलना, the rain वर्षा में। तो फॉर के के लिए, सेंस से और बाई द्वारा या से और इन में। तो आपका उत्तर होगा डी। क्या हो जाएगा यहाँ? Shalini likes to play in the rain, Shalini है वो वर्षा में खेलना पसंद करती है। प्रश्न नंबर 5 देखिए क्या है, choose the correct word to complete the sentence. Sentence को पूरा करने के लिए सेंटेंस को पूरा कीजिए। यस्टरडे मॉर्निंग, कल सुबह, माई पेरेंट्स मेरे माता पिता, for work before I wake up, मेरे उठने से पहले काम पर चले गए। तो देखो हमेशा याद रखना ये बिफोर वाला हो और पास्ट टेंस के अंदर तो एक तरफ वर्ब की सेकंड फॉर्म और दूसरी तरफ हैड प्लस थर्ड फॉर्म आता है, यानी पास्ट परफेक्ट टेंस। तो आपका उत्तर यहाँ पर है डी, हैड लेफ्ट आएगा। Yesterday morning my parents had left for work before I wake up, यानी मेरे उठने से पहले वो जा चुके थे। प्रश्न नंबर छः देखिए क्या है, select the word that means the same as the underline word. Underline word same क्या है, तो देखो इसमें सेम यानी पर्यायवाची बताना है। Rose is a beautiful flower, तो ब्यूटीफुल को अंडरलाइन करा है, ब्यूटीफुल होता है सुंदर, तो न्यू माने नया, लवली माने सुंदर, तो यहाँ पर भी उत्तर हो जाएगा। देखो आगे सी स्मॉल छोटा डी है पिकोस, ये नहीं है आपका छठे का बी है। अब आगे देखो प्रश्न नंबर सात, complete the following sentence with the correct word. क्या है, Babu got full marks in the exam, Babu परीक्षा में अच्छे अंक लेके आया। ही स्टडीड वेल, क्योंकि उसने अच्छी तरीके से अध्ययन किया था, तो यहाँ बी आ जाएगा। Then का मतलब ही नहीं है यहाँ पर, बट लेकिन, सो इसलिए, तो ऐसा कोई बात नहीं है। अगर ही स्टडीड वेल पहले आ जाता तो बाद में सो आता कि he studied well so Babu got full marks in the exam, यानी उसने अच्छा अध्ययन किया इसलिए बाबू को अंक मिले। यहाँ पर पहले आ गया कि बाबू को परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त हुए क्योंकि उसने अच्छी तरीके से अध्ययन किया था। प्रश्न नंबर आठ, करेक्ट प्रेपोजिशन भरना है आपको। वर्षा कट्स वेजिटेबल रिक्त स्थान ए नाइफ, तो हमेशा औजार से कोई काम होता है तो यहाँ पर आपका आर्टिकल क्या, आर्टिकल क्या प्रेपोजिशन विद आता है, तो विद का प्रयोग कर दीजिए। Varsha cuts vegetable with a knife. नौ नंबर प्रश्न देखो, fill in the blank with the correct word. Correct word की the old house looks very dirty, पुराना घर गंदा दिखाई देता है। वी हम इट टुमारो क्लीन, हम इसे कल साफ करेंगे। तो देखो टुमारो है फ्यूचर टेंस, और फ्यूचर टेंस में विल या सेल आता है, तो वी के साथ या तो सेल आएगा या विल। यहाँ पर देखो आता तो सेल है लेकिन यहाँ पर केवल विल दे रखा है, तो हमें यही लगाना है कि we will clean it tomorrow. ये तो हो गया आपके सीधे प्रश्न। अब देखो आगे पैसेज है, the ant and the cricket, एक चिंटी और एक झिंगुर का। अपने आप पढ़ सकते हैं इसको आसानी से, और अपने सिर्फ उत्तरों की बात करते हैं। देखो एक सिली यंग क्रिकेट था, एक्सटम टू सिंग, इस प्रकार से आप पढ़ सकते हैं, थोड़ा टाइम लग जाएगा अपने को। अपने को सीधे प्रश्नों की ओर चलते हैं। वो प्रश्न क्या है, प्रश्न नंबर दस देखो, तीन ही पेज प्रश्न है इस पैसेज से कि according to the poem what does accustom mean. Accustom का अर्थ क्या है। देखो अब एकस्टम होता है अभ्यस्त यानी आदत कहेंगे इसको, और यहाँ पर आपके ए बी सी डी में ए में दे रखा है हैबिट, यही इसका अर्थ है। किसका? एकस्टम का। यहाँ पर पूछा है कि what does accustom mean, accustom का क्या अर्थ है? प्ले खेलना, क्रिकेट, क्रिकेट और सिंगिंग गाना, ये कोई एकस्टम नहीं है। अब देखो प्रश्न नंबर ग्यारह, cricket could not see flower और ए लीफ। यहाँ पर क्रिकेट का अर्थ खेल, खेल नहीं है बच्चों, ये क्रिकेट है झिंगूर, झिंगूर जो एक जानवर होता है छोटा सा, कि क्रिकेट है, झिंगुर है, वह फूल और पत्तियां नहीं दे सका, because क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि वहाँ पर बर्फ़ ढकी हुई थी, सर्दियों की ऋतु थी और बर्फबारी की वजह से वो ढक गया तो कुछ नहीं दिखाई दिया। देखो ए में क्या, there were no plant, वहाँ पौधे नहीं थे, पौधे तो थे, because of snow covered winter, तो ये आपका उत्तर हो गया बी। ग्यारहवें का क्या हो गया बी, यानी वो इसलिए नहीं दे सका फूलों और पत्तियों को कि वहाँ पर भयानक जो पर बर्फबारी हुई थी उससे वो ढक गई थी। बारहवां देखो, cricket begged ant to provide shelter, झिंगुर ने प्रार्थना की चिंटी से प्रदान करने की शेल्टर आश्रय, फ्रॉम किससे, किससे बचने के लिए, रेन वर्षा से, ग्रेन से, स्टेन से, स्टार्वेशन। तो आपने पैसेज पढ़ा है, ए उत्तर है इसका, रेन से, यानी वर्षा से बचने के लिए उसने ऐसा किया। आगे चलते हैं प्यारे बच्चों, अगला पैसेज अभी एक मिनट में हो जाएगा ये कि the best best Christmas present in the world. इसी के तीन प्रश्न हैं, केवल पंद्रह ही प्रश्न हैं, हम इनका अध्ययन करते हैं। आप पढ़ोगे, आसान सा है। दूसरी पहली लाइन में ही इसकी चर्चा है कि wispy bun in the passage related to wispy bun. देखो यहाँ पर ये white hair pinned into a wispy bun, तो ये बालों से जुड़ी हुई बात है। तो यहाँ पर आप ए बी सी सी में देखो क्या है, the white hair of the old lady, ये सी उत्तर हो गया। पंद्रह नंबर देखो, where was the old lady sitting, बूढ़ी और वो युवा औरत नहीं, ये है ओल्ड लेडी, तो ओल्ड लेडी कहाँ बैठी हुई थी, कहाँ बैठी हुई थी, ये देखो आप पहली लाइन में दे रखा है ना, व्हील चेयर, क्या दे रखा है, व्हील चेयर दे रखा है। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा वो बी उत्तर हो जाएगा चौदह का, ऑन the wheel chair. फिर देखो पंद्रह नंबर प्रश्न, what was in the tin box, tin box में क्या है, टिन बॉक्स में क्या था, तो देखो आप लास्ट लाइन में देखोगे, ये देखो लेटर मिला है फिंगर टिप्स में, तो यहाँ पर ये लेटर आपका बी उत्तर हो गया। अब देखो जैसे आपने ये दोबारा देख लो, इसमें थोड़ा सा ये पहले का उत्तर हो गया the white hair of the old lady, यानी तेरह नंबर का, चौदह नंबर हो गया ऑन the wheel chair, और पंद्रह नंबर का हो गया आपका ए लेटर, ये हो गया। तो इस प्रकार के दोनों पैसेज थे, दिन के तीन तीन थे, टोटल हो गए आपके छः, और उससे पहले नौ क्वेश्चन थे, तो पंद्रह क्वेश्चन। और आपने आज OCR sheet पर किया, तो OCR sheet है आपकी वो आज या कल आपके अध्यापक है उसको अपलोड कर देंगे, कौन से RKSMBK के जो ऐप है उस पर अपलोड कर देंगे, और वहाँ से अपने आप मूल्यांकन होगा और उसके बाद पता चलेगा कि आपके कितने अंक आए हैं।
तो आपने इस वीडियो को अंत तक देखा, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे का निशान दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। हम एक नई क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।